Very good afternoon to all of you friends, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Competition News में। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हो, उनहत्तर शिक्षक भर्ती की सीधे कोर्ट से LIVE UPDATE आपके अपने चैनल Competition News के माध्यम से आप लोगों को मिलेगी। दोस्तों बड़ी खबर के विषय में आप लोगों को बताने वाला हूं। सुनवाई शुरू हो चुकी है बड़ी खुशखबरी के विषय में, और दोस्तों इस समय कोर्ट में क्या चल रहा है सब कुछ इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को दोस्तों बिल्कुल एंड तक देखिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों स्टार्टिंग से आप लोगों को बता दूं, सुनवाई शुरू हो चुकी है और दोस्तों सुनवाई शुरू होने से पहले यहाँ पे जो जज साहब ने एक बात यहाँ पे क्लियर कर दी है कि आज जो उनहत्तर शिक्षक भर्ती का केस है पूरे एक घंटे चलेगा, यानी कि दोस्तों साढ़े तीन बजे तक ही उनहत्तर शिक्षक भर्ती की दोस्तों सुनवाई होनी है। खुशखबरी के विषय में दोस्तों आप लोगों को बता दूं, उपेंद्र नाथ मिश्रा जी के द्वारा दोस्तों जो शिक्षा मित्रों के वकील हैं तीन चार बार से दोस्तों वो आर्गूमेंट यहाँ पे कर रहे हैं, रिपीटेड आर्गूमेंट दोस्तों कर रहे थे। जज साहब के द्वारा दोस्तों उपेंद्र नाथ मिश्रा जी को टोका गया था पिछली बार, दोस्तों जज साहब नाराज भी हो गए थे। तो खुशखबरी दोस्तों ये है, उपेंद्र नाथ मिश्रा जी ने यहाँ पे अपना रिटर्न सबमिशन दाखिल कर दिया और इस समय की दोस्तों LIVE UPDATE आप लोगों को बताने वाला हूं। एच एन सिंह सर यहाँ पे दोस्तों आर्गुमेंट अपने कर रहे हैं और दोस्तों जो इस समय की बड़ी खबर है कि जज साहब ने उनके द्वारा टिप्पणी यहाँ पे जज साहब ने यहाँ पे टिप्पणी की है एच एन सिंह सर के ऊपर कि जो भी आप यहाँ पे आर्गुमेंट रख रहे हैं वो सब पूर्व में नोटेड है, अगर कुछ आपके पास नया हो तो बताएं। तो दोस्तों आप लोग अदालत के मूड को समझ सकते हैं, अदालत भी जल्द से जल्द अब इस मामले को निस्तारित करना चाहती है। और दोस्तों एक बात और मैं आप लोगों को बता दूं, जज साहब के द्वारा यहाँ पे यह भी कहा गया कि उपेंद्र नाथ मिश्रा और आपकी जो बहस है उसमें विरोधाभास है, क्योंकि उपेंद्र नाथ मिश्रा जी ने कहा था कि अगर कट ऑफ यहाँ पे बाद में लगा दी जाती तब भी यहाँ पे न्यायालय में चुनौती देते, लेकिन दोस्तों आ ये जो हमारे एच एन सिंह सर हैं उनके द्वारा कहा गया कि बाद में कट ऑफ लगाना बिल्कुल अन्यायपूर्ण है। तो इस तरीके से दोस्तों आप लोग समझ सकते हैं, अदालत भी धीरे धीरे दोस्तों समझ चुकी है कि केस किस तरफ जा रहा है। शिक्षा मित्रों के वकीलों को दोस्तों खास तौर से इंस्ट्रक्शन यहाँ पे दे दिए गए हैं कि जो भी रिपीटेड आर्गूमेंट है वो ना करें, कोर्ट का टाइम वेस्ट ना करें। तो फिलहाल दोस्तों अभी इतनी ही खबर आ रही है और अभी दोस्तों लगभग 45 मिनट की दोस्तों सुनवाई रह गई है। तो पल पल की अपडेट के लिए चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। फिलहाल दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।